महाराष्ट्र राज्य जैव विविधता मंडल के गठन के बाद अब तक पूरे राज्य में स्थानीय स्तर पर अट्ठाईस जैव विविधता व्यवस्थापन समितियों का गठन किया गया है। इन समितियों के माध्यम से स्थानीय स्तर पर जैविक संसाधनों की बिक्री करने वाले और उनका उपयोग कर उत्पादन करने वाली कंपनियों से उनके व्यवसाय के आधार पर शून्य दशमलव एक से लेकर शून्य दशमलव पाँच फीसदी तक सम्मानीय लाभांश वसूल किया जाना है। ऐसी जानकारी पत्र परिषद दरमियान सदस्य सचिव प्रधान मुख्य वन संरक्षण महाराष्ट्र जैव विविधता मंडल के प्रवीण श्रीवास्तव द्वारा दी गई है।
इसके बाद जिस क्षेत्र या इलाके में उपरोक्त जैविक संसाधन एकत्रित किए गए हैं, उसी क्षेत्र पर बोर्ड को लाभांश की प्राप्त राशि स्थानीय लोगों को विकास कार्य के लिए वितरित करनी है। उपरोक्त जानकारी मंगलवार को मंडल के सदस्य सचिव व प्रधान मुख्य वन संरक्षक प्रवीण श्रीवास्तव ने दी। उन्होंने कहा कि अब भी जैविक संस्थानों का उपयोग करने वाली कंपनियों और व्यवसायियों को जैव विविधता कानून की जानकारी नहीं है। बोर्ड ने अब तक जैव विविधता कानून के अनुसार स्थानीय स्वराज संस्था को लाभ दिलाने के लिए बड़ी तिरालीस फार्मा क्षेत्र की कंपनियों से लाभांश का सैतालीस लाख तेईस हजार रूपए वसूल किया है। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण के पास भी महाराष्ट्र में व्यवसाय करने वाली कंपनियों ने बासठ लाख नौ हजार रुपए जमा कराए हैं। बोर्ड के पास लाभांश के कुल एक करोड़ उन्नीस लाख तैतीस हजार आठ सौ चौसठ रुपए आए हैं।
के उद्देश्य जे जैव विविधता अधिनियम 2002 है, उसकी पूर्तता करने ही इस मंडल के उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य है ये है कि जो जैव विविधता आज राज्य में है उसका संवर्धन किया जाए। दूसरा उद्देश्य है कि उसका शाश्वत तरीके से व्यवस्थापन किया जाए। तीसरा उद्देश्य ये है कि जैव विविधता का उपयोग करके जिन संस्थाओं को फ़ायदा मिलता है उनको मिलने वाले फ़ायदे का एक हिस्सा जैसा कायदा ने कायदे ने ठहराया हुआ है, जिनके कमर्शियल टर्नओवर एक करोड़ तक हैं उनको कम से कम 0.1 परसेंट, जिनका टर्नओवर एक कोटि से तीन कोटि तक है 0.2 परसेंट, और जिनका टर्नओवर तीन कोटि के ऊपर है उनको 0.5 परसेंट उतना अमाउंट उन्हें बायोडाइवर्सिटी बोर्ड के पास देना चाहिए, जिससे कि उस अमाउंट का 95 परसेंट जहाँ पे जैव विविधता का व्यवस्थापन हो रहा है, जहाँ से उसको उठाया जाता है।
यह लाभांश संबंधित क्षेत्रों में संवर्धन व विकास कार्य के लिए आवंटित कराना है, लेकिन कंपनियों से जैविक संसाधन आपूर्ति करने वाले ट्रेडर्स की जानकारी नहीं मिली है। वहीं जैविक संस्थानों की खरीदी बिक्री करने वाले व्यवसायी भी खुद पहल नहीं कर रहे हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.